हेलो फ्रेंड्स आज हम एक मल्टी वेचिटेबल सूप बनाते हैं जो की बहुत ही जादा हेल्दी होगा इसको हम सबसे पहले यह हमें जो इंक्रीडेंस चाहिए उसके लिए हम आल वेचिज ले सकते हैं जो भी हमारे पास अवेलेबल हो इसमें मैंने लिया है कैबिच, मश्रूम, ब्रोकली, और ग्रीन अनियन, स्प्रिंग अनियन, थोड़ा सा स्निच, कैरेट, बीज और उपर से गारिश करने के लिए कोरियंजर इसमें पूरा हेल्दी बनाने के लिए इसमें हम लोगों ने लिया है यलो तरमरिक, फ्रेश तरमरिक, लॉट्स अव गारलिक, लिटिल बिट जिंजर, और पिंक हेमालेयन सॉल्ट, और ब्लैक पेपर, सो लेट्स गेट स्टार्टे, फर्स्ट वी टेक लिटिल घी, बिकास वी वान्टो मेक, प्योरली हेल्थी, तो पहले इसमें थोड़ा सा घी लिया, जी मेल्ट हो जाएगा, यह करीब आधा टी स्पून है, हाफ टी स्पून घी लेके, इसमें हम पहले अनियन को सॉते करेंगे, तो इसके लिए हम पहले अनियन डालेंगे, इसको सिर्फ हमें 30 से पानी है, वो बस रिलीज हो जाए, जादा देर नहीं करना है, यह सूप बनाना और हल्दी, जब हम वेजिटेबल्स को जादा देर तक गूनते हैं, तो उसके विटामिस खतम हो जाते हैं, इसी के साथ हमें ढालना है, हमारा फ्रेश, फाइन चॉप्ट, हल्दी, लॉट्स चॉप्ट, कार्लिक, यदि आप कार्लिक पसंद नहीं करते हैं, तो इसके बिना भी बना सकते हैं, और जिंगर, फाइनली, चॉप्ट जिंगर, इसमें से अगर आप जो भी इंग्रेडिएट्स पसंद Pen vais कर सकते, और जो भी इंग्रिदेंस पसंद सकते वो अपनी चॉचि तक जादा ब्राउन नहीं करना है, जब यह अनियन थोड़ी सौते होता है तो इसमें हमने इसमें जो ग्रीन लीटी स्प्रीं अनियन इसके ऊपर का हम ग्रीन पाट डाल देंगे, इसको भी बस एक 30 सेकंड के लिए हम बस इसको सौते करेंगे, 30 सेकंड सौते करने के बाद इस स्ट्रूम्स, कारट, कैबच, कैबच, कैबच वेट लॉस में बहुत हल्प करती है, तो मस्ट है कि अगर आप वेट लॉस चाहते हैं और एक हल्दी बनाना चाहते हैं तो आप कैबच को ले ले, और यह निच है लेकिन इसको हम थोड़ा सा बात में आट करेंगे, यह थोड जाल जाल ज़िए, और इन सबको अच्छे से थोड़ा सा हम साथे कर दीए, जो इन पच्छी ज़ीज हो जाए, यह वेट लॉस में बहुत हल्दी है, और इसी सर्विंग समसे कम 2% के लिए एड़ाप्र आप इसको दिनर में लीजिए, यह वेट लॉस में बहुत हल्द इसके साथ कोई काफ नहीं रीचिए, यह प्योरी अच्छा वेजिटेरियन हेल्दी सूप बनकर तयार होगा, इसको बनाने में प्रिप्रेशन टाइम, 10 मिनिक से जादा नहीं लगते हैं, इसको आपको यह सब तयारी जो अपती चॉपिंग है उसमें टाइम लगता है, तो 2-2-3 मिनिक सम्नेट को सौटे कर लिया, इसके बाग हम इसके प्रिंच को आड़ कर देंगे, अब इसको भी 30 सेकंड के लिए हम फोड़ाइस कर लेंगे, अब इसमें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, पिंक हेमालन सॉल्ट आलेंगे, पिंक हेमालन सॉल्ट बहुत करता है, इसमें अर्मोस्ट 300 ml पानी अड़ करेंगे, और ब्लाइक प्रेपर, यह दोनों चीज़ें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अड़ कर सकते हैं, इसमें एक अच्छा सा बॉइल आने तक हम इसको कवर्ड करके इसके उपर एक लिट तक आदेंगे, और 2-3 मिन के अंदर एक बॉइल का वेट करेंगे, अब अब इसको और चेक कर लेते हैं, अब हमारी 2-3 मिनिक हो गए है, और इसमें एक अच्छा सा बॉइल आ गया है, तो आप अब इसमें से चेक कर लेते हैं, इसकी वेज़ीटेबल्स अलमोस्ट गल गई है, इसको हम चेक करते हैं तो यह पूरी almost गल चुपी है, इसको हमें थोड़ा crunchy रखना है, तो vegetables को ज्यादा नहीं कलाना है, आप इसमें पानी अपने according देख सकते हैं, vegetable अपने according ले सकते हैं, आपको क्या vegetable पसंद है, क्या नहीं है, कितनी लेनी है, कितनी quantity लेनी है, इतनी vegetable यह 2% के लिए enough है, आप इसको अपने हिसाब से कम और ज्यादा कर सकते है, इसकी, इसमें carbs हमारे almost 15 हो जाएंगे, इसकी nutrition value में देखे तो protein इसमें कम से कम 5% ही होगा, और इसमें fat 0 है, क्योंकि इसमें ऐसी कोई चीज नहीं है, इसमें fat होता है, आप अगर add करना चाहें तो इसमें से छोटे-छोटे cubes आप पनीर के add कर सकते हैं, जिससे की आपका soup healthy हो जाएगा और आपको proteins भी इसमें और मिल जाएगे, जब हमारा soup ये पूरी तरीके से तयार है, तो अब इसमें हम garnishing के लिए थोड़ी सी coriander leaves डाल करते हैं, coriander leaves डाल के ये हमारा soup पूरी तरीके से रेडी हो चुका है, इसको हम बन करते हैं, अभी ready to serve, thanks for watching my video, please like, subscribe, और अगर आपको पसंद नहीं आया है, तो आप अपना dislike भी कर सकते हैं, और नीचे अपने comments लिख सकते हैं, कि आप और क्या better चाहते थे इस soup में, या आपको क्या इसमें अच्छा नहीं लगा, वो भी या या में लाइक, शुक्राइर और केंद। De